वल्कम पेक आगण वाब करिये भारते जन्ता पाठी बेजार वाविस हिमाजल प्रदेश विधान सबाद चूटणी माटे धंधीरो जाहर करियो छे पाठीना रास्त्री अध्यक्ष जेपी नडाय तेने शिबलाबा लॉंच करियो वाज़कना संकल पत्र मा धार्मीक प्रवासन स्थड़ोने रोड सुविधा आपवामा अने आउप्रांध रोजगार आपपानी वाथ आटलाक लोकोली रोजगार आपपानी जारातनी साथे अग्यार इवा मुख्य मुद्दाओ छे के जिनू समावेश करवा मावियो कमिटी ना अध्यक्ष डॉक्टर सिकंदर कुमारी जणावियो के जे संकल पत्र तयार करवा मावियो छे अजन्ताना विश्वासनी प्रतिक्या छे अमाटे लगबग 25 जार लोको पासे थी सूचनो लिवा माविया पाटिना रास्टे अध्यक्ष जेपी नडा कैंद्रे मंत्री अनुराक्सी ठाकूर बोके मंत्री जयराम ठाकूर बीज़ेपीना प्रदेश अध्यक्ष सुरेश कष्चिय अपतिमाचुसांस डॉक्टर सिकंदर कुमारी संकल पत्रने जाहिर करो हतो पहली बात ये 11 कमिट्मेंट्स सुसाइटिव में यूनिफॉर्मेंटी लाएगी ये कमिट्मेंट्स यूथ और हमारे फार्मर्स को इंपावर करेगी ये commitments हमारे होर्टी कल्चर को मजबूती प्रदान करेगी ये हमारे commitments हमारे gornment employees को एक तरीके से नियाएद दिलाएगी और ये हमारे commitments को मिला करके एक religious tourism को भी आगे बढ़ाएगी 11 संकल्प के बिंदु हैं उनको आपके सामने में रखना चाहता हूँ सबसे पहला बिंदू है कि हम भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार यहां पर यूनिफॉर्म सिविल कोड लेके आएगी और इसके लिए एक समीती बनाई जाएगी एक्सपर्ट्स की और उनके रिपोर्ट के आधार पर हिमाचल प्रदेश में यूनिफॉर्म सिविल कोड लगाया जाएगा हमारी दूसरी कमिट्मेंट है कि भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार मुख्य मंतरी अंदाता सम्मान निधी के तहद जो प्रदान मंतरी किसान सम्मान निधी में जो राशी मिलती है उसके साथ साथ तीन हजार सालाना तीन हजार रुपे सालाना यह उसमें जोड़ा